इस साइड और उधर पीछे आपका भी यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार यहां पे पानी के समस्या कैसी है पीने का पानी है साफ पानी मिल रहा है साफ पानी नहीं है, पीने का पानी नहीं है वाटर टैंक जो है, काम नहीं करते सही बात है न? हैंट पंप काम करते आपने अपने आप से कभी पूछा कि 21 सदी में आपको आज यहां पीने का पानी क्यों नहीं मिल रहा है? आपने कभी यह सवाल पूछा अपने आप से कि नरेन मोदी बड़े भाशन करते हैं, बीजेपी की सरकार है, चांद की बात करते है, रोकेट की बात करते है, मगर यहां पे आम जंता को पानी पीने का ही नहीं है. मैं आपको बताता हूँ, आपको पानी क्यों नहीं मिलता है? आज मैं यहां यही बात आपको समझाने आया हूँ, कि यहां आपको और आपके बच्चों को साफ पानी क्यों नहीं मिलता? जारकंड में पैसे की कोई कमी नहीं है ये गरीब प्रदेश नहीं है लोग गरीब हैं मगर ये गरीब नहीं है इसमें जल, जंगल, जमीन सब कुछ है धेर सारे मिनेरल्स है मगर आपको पीने का पानी नहीं पाँच साल पहले नरेन लमोदी प्रदान मंत्री बने पहला काम नोट बंदी याद है आपको बुल गए गरीब जंता के जेब से पैसा निकाला ये हमारी माता है बहने आई है दूर दूर से आई है इनके घर में गुसकर पैसा निकाला गया इनको बैंक के सामने खड़ा के आगया नरेन लमोदी ने कहा था काले धन के खिलाफ लड़ाई ट्यार हो जाओ इंदुस्तान काले धन के खिलाफ लड़ाई होने जा रही है पूरे देश को लाइन में खड़ा कर दिया बाई और बेहनों लाइन में आपने अदानी जी को देखा देखा सूट पूट वालों को देखा परपतियों को देखा ना लाइन में हिंदुस्तान के सब से सब गरीब लोग कड़े थे किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार बेरोजगार युवा, माताय, मैंने सब कड़ी थी आपका लाखों करोर रुपए लेकर नरेंद्र मोदी ने पंदरा लोगों को दिया पिछले पांच सालों में स्वयम नरेंद्र मोदी ने तीन लाख पच्चास हजार करोर रुपए हिंदुस्तान के 10-15 सबसे बड़े अरब पतियों का करजा माफ किया है कुछी दिन पहले एक लाख पचास हजार करोर रुपए टैक्स माफ किया ये आपका मोबाईल फोन का दाम बढ़ा आपके जेब में से पैसा लिया जा रहा है मगर दाम बढ़ने से एकदम पहले नरेंद्र मोदी ने साथ हजार करोर रुपए टेलेफोन की कमपनियों का माफ किया पैसा पैसा देना था सरकार को नरेंद्र मोदी ने मीटिंग कही कहा नहीं भईया पैसा देने की जरूरत नहीं है तुम लेओ साथ हजार करोर रुपए पैसे की ज़रुवत है हिंदुस्तान की जंता है लो मज़े करो उन्होंने 50% सेलफोन के रेट बढ़ा दिया अब हुआ क्या आपका पूरा का पूरा पैसा पंद्रा लोगों के पास यहां आप तूटे हुए हेंट पॉप को चलाते हो खटा क्टा खटा क्ट खटा खट जब चलाते पानी नहीं निकलता असमेंसे कि डिन पर लगाओ उसको दिन भर दबाओ दिन भर दिन भर ऐसे करो पानी नहीं निकलने वाला मगर अधानी जी के घर में मिनरल बोटल की बोटल ऐसी बड़ी बड़ी लाइन लगी वहाँ पे कोई कमी नहीं है अच्छा जमीन चाहिए जमीन चाहिए पंद्रह मिनट में जारकंड के गरीब से गरीब किसान की जारकंड की सरकार लैंड बैंक बना कर छीन लेती है काइम नहीं लगता दो मिन्ट लगते हैं भाईया यह अच्छी लग रही है आज चलो इसको ले लेते हैं यह काम पहले चत्तिसगर राजिस्तान मध्यप्रदेश में होता था बीचेपी की सरकार थी 24 गंटे वहाँ पे जमीन जीनी जाती थी हम जमीन अधिकरन बिल लाए लागू किया उसे जाई यह चत्तिसगर में पता लगेगा मार्किट से चार गुना जादा जमीन के लिए पैसा मिलता है किसान को चार गुना जादा मार्किट रेट से चार गुना जादा और बिना किसान के पूछे बिना अधिवासी दलिट से पूछे गरीब से पूछे सवन किसान से पूछे जमीन नहीं ली जा सकती कर लो जो करना है चतिस गड़ में जमीन नहीं ली जा सकती और एक और बात सुन लो अगर 36 गड़ में किसी बड़े उद्योग पती ने किसान से जमीन ली और 5 साल के अंदर उसमें काम नहीं शुरू किया तो वो ही जमीन वापिस किसान के हवाले कर दी जाती है ताटा कंपनी है दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है टाटा कंपनी से 36 गर की सरकार ने जमीन लेकर वापिस आदिवारसी और किसानों को पकड़ा दी बाई और बेनो आपको ये बात समझनी पड़ेगी बेरोजगारी है जहां भी देखो 36 गर जारकंड जहां भी पहले देखो बेरोजगारी बेरोजगारी अब जाहिए 36 गर पूछिए बेरोजगारी का क्या हुआ गायब हो गई मध्या प्रेदेश जाहिए पूछिए क्या हुआ बेरोजगारी का गायब हो गई राजिस्तान में क्या हुआ गायब हो गई कैसे हुई मैं बताता हूँ और बेरोजगारी कैसे आई वो भी बताता हूँ हम मन्रेगा लाए बोजन का अधिकार सही MSP और हमने किसानों मज़़ूरों के जेब में पैसा डाला UPA की सरकार थी 24 घंटा हम वो ही काम करते थे मन्रेगा में दो भोजन के अधिकार में दो जमीन अधिकरन बिल किसानों का पैसा नहीं लुटना चाहिए जैसे आपके जेब में हातों में पैसा आता था माताओं बेहनों के जेब में माताओं बेहनों के हात में पैसा जाता था आप माल खरीते थे माताय बहने सारी करीती थी बच्चों के लिए साबुन, टूथब्रश, टूथपेस, शूर्ट, पैन, बूट, जुता जैसे आप माल खरीते थे फैक्ट्रिया माल बनाती थी फैक्ट्रिया माल बनाती थी उनी फैक्ट्रियों में आपके बच्चों को रोजगार मिलता था ऐसे हिंदुस्तान चलता था जितना हमने देखा जितना पैसा हम गरीबों के हाथ डालते थे उतनी तेजी से हिंदुस्तान की अर्द्ववस्ता चलती थी जितना हम डालते थे उतनी तेजी पूरा पूरा पैसा आपके जेब में से निकाल दिया माताओं बेनों के घर से निकाल दिया नोट बंदी गबर सिंग टैक्स छोटे दुकानदारों से छीन लिया आपके पास माल खरीदने का पैसा नहीं आपने माल खरीदना बंद किया शर्ट करीदना पैंट करीदना मॉबाल फोन करीदना बंद किया क्या हुआ सब फैक्टरिया बंद हो गई फैक्टरिया बंद हो गई क्या हुआ बेरोजगारी शुरू हो गई आज 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोज़़ारी हिंदुस्तान में कारण नरेंद्र मोधी और जारकंड की सरकार पूरा का पूरा पैसा 15 अमीर लोगों को देती है मैं आपको गैरंटी करके बता रहा हूँ आप बेरोज़़ारी गायब करना चाहते हो फाक्टियों को चालू करना चाहते हो किसानों को सई MSP दो मंद्रेगा चालू करो जमीन अधिकरन बिल लागू करो और जो पैसा 15-20 उद्योग पतियों को अरब पतियों को दे रहे हो और जुझानों को मज़वन को देखो कैसे अरज विवस्ता खुशालू हो जाता यए दो मिंट में ये आपको समझना पड़ेगा ये भ 답या है ये मामना क्या है इस जेब में से पैसा नकालेंगे इस जेब में से पैसा नकालेंगे जहां भी आपका पैसा है आपसे पैसा चीनेंगे यह आपके यहां जो पानी नहीं है यह क्या है यह वही तो है आप सोचते हो कि भाईया हमारे पीने को पानी नहीं है मगर पीने का पानी इसले नहीं है क्योंकि सरकार का पैसा पीने के पानी दिलवाने में नहीं जा रहा है बिजली इसलिए नहीं है क्योंकि सरकार का पैसा आपको बिजली देने में नहीं जा रहा है वो उदर उद्योग पतियों को बिजली दी जा रही है प्याज महंगा हो गया यह दखो यह देखो अब अब यह मुझे बताओ यह मुझे बताओ अपने बाशन में नरेंद मोधी यह क्यों नहीं कहता अपने बाशन में यह क्यों पानी पीने कूल ना मगार अपने रॉकेट भेजा चांग तक रोकेट ब्यार यह उपर के और देखो वह वजेनर और बेल आज तक आप करते रोकेट बात आ एक तकर रहे हैं तो पानी के नहीं कि तूर्वा चाह्तर पाना धी देता कि प Но आपने वह बेज दिया मगर थोड़ा सा पानी भी पिला दो अच्छा भरिया सही दाम भी दिला दो घान का सही दाम दिला दो देखो 36 गर जाओ उधर पूछो उधर पूछो क्या रेट है आपको 36 गर में पता लगेगा 2500 रुपे घान का रेट है किसानों को 2500 रुपे मिलते है और इधर क्या है 1100 ये 1300 तो भाईया अपर एक बात बताओ मुझे यहाँ पर बहुत सारे किसान होंगे अब 36 गड़ की सरकार 2500 दे रही है और यहाँ पर कितना 1100 और 1300 1300 तो यह जो 2500 और 1300 के बीच में जो पैसा ही कहां जा रहा है कहां जा रहा है यह सीधा डायरेक्ट उदर जा रहा है उद्योग पतियों के पास अच्छा एक और बात समझो अभी मैंने पिछली मीटिंग में बोला आप टीवी देखते हो ना है ना देखते हो अच्छा दिन भर टीवी पे आपको किसका चेहरा दिखाई देता है फिर से बोलो किसका दिखाई देता है अच्छा मुझे एक बात समझाओ यह मीडिया के लोग बैठे है आपको नरेंदर मोदी का 24 घंटे चेहरा दिखाई देता है मगर टीवी पे आपको ना हिमन सुरेन का चेहरा दिखेगा ना राहूल गांदी का चेहरा दिखेगा है ना नहीं दिखेगा आपने अपने आपसे कभी पूछा क्यों नहीं दिखता मैं आपको बताता हूँ पहला सवाल आप अपने आपसे पूछो मीडिया किसका है मीडिया किसानों का है मीडिया किसानों का है मीडिया मजदूरों का है मीडिया बेरोजगार युदाओं का है नई मीडिया किसका है नरेंद मोधी का ने भीया नरेंद मोधी तो उनके लिए काम करते है वो नरेंद मोधी कि मालिकों का है हिंदुस्तान के 10-15 उद्योग पतियों का है मीडिया इसलिए राहुल गांधी का चेहरा मीडिया पर नहीं दिखाई देने वाला राहुल गांधी का चेहरा देखना है तो जाके किसान युवा करेगा राहुल गांदी कड़ा होता है क्योंकि नरेंद्र मोधी का चेहरा मीडिया पे टीवी पे वही दो तीन चार उद्योग पती डालते हैं जिसके लिए नरेंद्र अब करेंद्र मोधी आपके पीने का पानी चीन कर उनको पैसा देता है ये बात आपको समझनी ही पड़ेगी और कोई रास्ता ही नहीं है आपके लिए चब तक आप ये बात देखिए जहां भी आप देखो देश में नरेन रमोदी ने कहा था में किन इंडिया उपर हैं जहां भी देखो पर भलत कार उत्तर प्रदेश में凌रेबुद कार्द कर में leaves wa पूर कारेज़ में यहां पर अपने कि अलाकर घ्तिकसा ऑंपर नरेंद्र मोदी के MLA ने महिला का रेप किया उसके बाद गारी का एक्सेंट हो गया नरेंद्र मोदी एक शब नहीं बोलता हर प्रदेश में हर रोज रेप इन इंडिया नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ मोदी जी आपने ये नहीं बता किस से बचाना है बी जेपी के MLA से बचाना है और ये देश को बाटते हैं दिन बर 24 गंटे ये देश को बाटने का काम करते है दिन बर 24 गंटे निका यही काम है एक जाट को दूसरी जाट से लडाएंगे एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लडाएंगे एक धन को दूसरे दन से लडाएंगे हिंदुस्तान को तोड़ने का बाटने का काम करेंगे 24 गंटा और फिर पूरा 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 पैसा अदानी अंबानी अदानी अंबानी अदानी अंबानी अदानी अंबानी और मैं आपसे ये कहने आया हूँ कि जारकन में गटबंदन की सरकार बनेगी तो आपका जो पैसा है आपको पानी दिलवाने में जाएगा आपको स्कूल दिलवाने में जाएगा आपको यूनिवर्सिटी और हस्पताल दिलवाने में जाएगा और किसान को सही दाम दिलवाने में जाएगा और आप सब को मिलकर ख़ड़ा होना पड़ेगा एक साथ ख़ड़ा होना पड़ेगा और बीजेपी का लोगों को बताना पड़ेगा चात्री बात बुल गया ये मुझे बताओ आपका चीफ मिनिस्टर इमांदार है या ब्रश्ट इमानदार है या भरष्ट तो मुझे बताओ पूरा जारकन जानता है कि चीफ मिनिस्टर भरष्ट आदमी है नरेंद्रमोधी धिनबर कहते हैं मैं भरष्ट चार के खिलाब लड़ाई लड़ता हूँ तो अगर आप भरष्ट चार के खिलाब की कोशिश क्यूं कर रहे हो अगर आप इमानदार हो तो इसके साथ क्यूं खड़े हो जोकिदार तो यह मैं आपसे कहने आया था गड़ बंदन को पूरा समर्तन दीजिए यहां पे भयंकर जीत होनी चाहिए बगड़ बंदन की आप सब का दिल से दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिद राहूल गाली